इस लेक्चर में हम MS Word के नए फीचर के बारे में जानेंगी जिसका नाम है Change Case Change Case MS Word का बहुती एडवांस और अच्छा फीचर है और इससे हमें काफी सारी जो टेक्ट होते हैं उसमें हमें बेनिफिट मिलता है तो यहां पर हम देख सकते हैं कि जो Change Case Option है वो हमारे Home Tap पर मिलेगा हमको Home Tap के Ribbon पर यहां पर आपको इस तरीके का Symbol देखने मिलेगा जब आप इसको Focus करेंगे आपका Mouse Pointer उसको Focus करेगा तो इस पर आपको Tool Tip में Change Case Option दिखा रहा है और Change Case क्या काम करता है उसके बारे में डिस्क्रिप्शन को लिखा हुआ है MS Word टाइक Advanced Feature है Change Case MS Word की Features पूछा जाए तो आप यह Point लिख सकते हैं Change Case Change Case क्या होता है इसको समझते हैं सबसे पहले Change Case को समझने के लिए हमें पहले काती सारी Paragraph लिखने होंगे तो मैं आपको एक formula बताता हूं आप यह formula लिखेंगे तो random paragraph generate करता है MS Word जैसी मैंने इसको enter किया MS Word मुझे 5 page का random paragraph generate करके दे दिया है तो हम यहाँ पर इसको थोड़ा सा जूम आउट कर लेते हैं तक हम को clear दिखाई दें इसार formula फिर से लिखिया ना एक बार मैं फिर से लिख दे रहा हूं formula यहां पर आप देख पा रहे हैं कि यह random का short form में लिखा हुआ है और यह 10,4 जो है वो आप मैट्रिक्स के रुपे देते हैं हम यहां पर इसको आप चेंज भी कर सकते हैं को जरूरी नहीं 10,4 हो आप इसको 11,5 भी कर सकते हैं नमबर जितना ज्यादा बढ़ाएंगे उतनी ज्यादे pages और paragraph जनरेट करेगा वो कम नमबर करने पड़ देखिए भी 6 page जनरेट किया है और उसको मैं 20 कर दूँगा जो 8 या 10 page जनरेट करेगा आप बहुत बड़ा आप चाते हैं कि मैं 100 page जनरेट करेगा 10 132 जनरेट किया अब आप इसमें काफ अच्छी तर प्रैक्टिस करसकते हैं पर यहां पर यह left alignment है आप इसको राइट आलाइन करके देख सकते हैं मैंने इसको जब्ई कर दिया और यह राइट अलाइट अलाइट मेंट रिए यह राइट अलाइट में जिग्जएक है और यह दोनों साड अगतल बराबर है आप ऐसा अंतर भी देख सेकें हैं ताफी अच्की प्रैक्टिस होती है लेकिन हमारा टॉपिक अभी यह नहीं था हमारा टोपिक तेम यूद्ट टोपिक को फोकस करते हैं हूँ एक तो जयों करते है अपर केस में हैै और औरक नहींीं गया अटाना में है कि अधाना कर्णा को हैं ऊथित जो हम्राइब करते हैं while इमने हम अभी करने सब्सक्राइब डियूंद壓 है कि हम उसको sentence case में write करें sentence case क्या होता है किसी भी paragraph का पहला character जो है वो capital रहेगा बाकी सारे जो characters है वो क्या होंगे statement का पहला character क्या होगा capital होगा और बाकी सारे statement जो है वो small होंगे इसको sentence case होते हैं तो case sensitivity को reduce करने के लिए मैं किसी भी तरीके से type कर सकता हूं कि मुझे यहां पर type करते करते बीच में ठीक को capital करना होता है तो type करने में मुझे समय लगता है कि मैं shift के साथ T दभाऊंगा तो इसको reduce करने के लिए split बढ़ाने के लिए change case option यहां पर आया गया change case option यह बोलता है कि आप कैसे इसको type कर दो पूरा small में type कर लिए जैसे मैं पूरा small में type कर लिए अब आपको लगता है कि इसको sentence case में बदर ला है तो आप इसको select कर लिए और यहां पर यह 5 option दिये हुए हैं देखिए sentence case sentence case में एस जो है वो capital है यानि कि पहला character capital और बाकी सब small कर देगा हूँ देखिए मैं आप क्लिक करता हूँ पहला character capital और बाकी सब क्या कर दिया small कर दिया अगला option हम देखेंगे यहां पर केस देखिए पूरा का पूरा capital में लिखा है यानि यह पूरा area जो है जो है पूरा capital letter में हो जाएगा यहां पर क्लिक करते ही पूरा capital letter में यहां पर convert हो गया change case की वजह से अगला जो case है वो है capitalize each word वर्ड का पहला character जैसे यहां पर on का हो इसमें टी इसमें टी इसमें टी पहला character जो है वो capital हो जाएगा मैंने इसको select किया और option select किया capitalize each word कि हर वर्ड का पहला character capital हो गया है हर वर्ड का पहला character क्या हो गया है capital हो गया है ठीकिश सब ऐसे जो किस पहले है जचुस का फोल्टा ह हो जाएगा या निकि Το ऑपर हो जाएगा और अपर हेसले हो जाएगा यहां पर फोल्ट जायए यहां पर धीकर की आप के की विटेम साब हम एक तो टॉगल केस के अपटा है जस्ट रिवर्स कर देता है आपके केस को कैपिटल को स्मॉल और स्मॉल कैपिटल कर देता है तो चेंज केस ऑप्षन आपको फिल से समझ में आगे होगा मैं फिट से एक बार रिपीट कर दे रहा हूँ एमएस वर्ड में चेंज केस ऑप्षन होम टैप के अंदर आपको मिलेगा पांस करीके केस यहाँ पर उपलबद है पांचों को आप activate कर सकते हैं इस option का use किया जाता है case sensitivity को reduce करने के लिए case sensitivity का मतलब होता है कि आप key board से पूरा का पूरा type करें small letter में बार में उसको किसी भी case में convert कर सकते हैं आपको बार-बार उसी समय इसको capital करने की जरूद नहीं है इसका बेनिफिट ये भी है कि ये एक बार में पूरे डॉक्यमेंट की इसकान कि ऐसका हुटा की है मैं यह पर एक पूरे डॉक्यमेंट ले में आप पूरे characters को replace कर सकते हैं capital to small, small to capital या किसी भी दूसरे case में typewriter में करना बहुत मुश्किल था actually MS Word को typewriter को replace करने के लिए ही बनाया गया था typewriter का replacement है इसमें typewriter के अलावा बहुत सारे advance feature भी है जैसे आप यहाँ पर characters में different font लिख सकते हैं typewriter में नहीं लिख सकते हैं यहाँ पर हिंदी में भी type कर सकते हैं English में भी type कर सकते हैं टाइप राइटर में नहीं कर सकते हैं यहाँ पर आप colorful दे सकते हैं फॉर्मूरा लिख सकते हैं इमेज लगा सकते हैं जो कर सकते हैं तो आज हमने फिर चेंज केस इसमें आपको कोई है तो आप इसको पूछ सकते हैं